हे रघुनंदन श्री राम, उन्होंने साठ हजार योजन भूमि को खोद डाला। इस प्रकार से सगर के पुत्र राजकुमार सर्वोत्तम रसातल का अनुसंधान करने लगे। हे राजाओं में श्रेष्ठ राम, इस प्रकार पर्वतों से युक्त जम्बूद्वीप भूमि को खोदते हुए वह सगर के पुत्र राजकुमार सब ओर चक्कर लगाने लगे। राजा सगर के पुत्रों का कार्य देखने के पश्चात गंधर्व, असुर, नागों सहित संपूर्ण देवता मन में बहुत घबरा उठे और वह ब्रह्मा जी के पास गए। वह सब अत्यंत भय से त्रस्त थे और उन सब के मुख पर विषाद था। उन्होंने भगवान महात्मा ब्रह्मा जी को प्रसन्न करने के पश्चात इस प्रकार से कहा, हे भगवन, सगर के पुत्र राजकुमार इस सारी पृथ्वी को खोद रहे हैं। बहुत से महात्मा एवं जलचर जीवों का वध कर रहे हैं। वह सभी सगर के पुत्र राजकुमार ऐसा कहकर हिंसा कर रहे हैं, यह हमारे यज्ञ में विघ्न डालने वाला है, यह हमारा अश्व चुराकर ले जा रहा है। इस प्रकार से कहकर प्राणियों की हिंसा कर रहे हैं। ओम श्री गुरुभ्यो नमः। हरिः ओम। इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकीये आदिकाव्ये बालकाण्डे एकोनचत्वारिंशः सर्गः सम्पूर्णम्।